नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel education for India में। आज हम आप लोगों को Maithili Sharan Gupt द्वारा लिखी बहुत ही प्रसिद्ध काव्य panchvati Mein Laxman के कविता के भावार्थ के बारे में बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं panchvati Mein Laxman और की कविता जो Maithili Sharan Gupt द्वारा लिखी गई है। तो इसका सबसे पहला पैराग्राफ है, charo Chandra ki chanchal किरणें खेल रही हैं जल थल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर तल में, पुलक प्रकट करती है धरती हरित तृणों की नौकों से, मानो झूम रहे हैं तरु भी मंद पवन के झोंकों से। तो इस कविता का भावार्थ हम आपको बताने जा रहे हैं जो Maithili Sharan Gupt द्वारा लिखी गई कि इस कविता का भावार्थ क्या है, इसमें कवि क्या कहना चाह रहा है। यहाँ पे कवि कहता है कि सुंदर चंद्रमा की चंचल किरणें जल और थल सभी जगहों पर क्रीड़ा कर रही हैं। क्रीड़ा कर रही है मतलब खेल रही हैं। पृथ्वी से आकाश तक सभी जगह चंद्रमा की स्वच्छ चांदनी फैली हुई है, जिसे देखकर ऐसा मालूम पड़ता है कि धरती और आकाश में कोई धुली हुई सफेद चादर बिछी हुई हो। मतलब charo Chandra ki chanchal किरणें मतलब हर एक जगह चंद्रमा की जितनी भी चंचल किरणें हैं हर एक जगह खेल रही हैं। कहाँ कहाँ? जल और थल हर एक जगह। और ऐसा महसूस हो रहा है कि वो जो किरणें हैं एक सफेद चादर की तरह हैं। कहाँ पर? हमारे अंबर तल में। पृथ्वी हरे घास के तिनकों की नोक के माध्यम से अपनी प्रसन्नता को व्यक्त कर रही है। अब यहाँ पे पृथ्वी भी व्यक्त कर रही है किसके माध्यम से? तिनकों के रूप में, तिनकों की नोक के माध्यम से। ये तिनकों की नोक किसके हैं? घास के। घास के तिनकों की नोक के माध्यम से पृथ्वी भी अपनी प्रसन्नता को व्यक्त कर रही है। तिनकों के रूप में उसका रोमांचित होना दिखाई दे रहा है, अर्थात तिनकों की नोक चांदनी में चमकती है और उसी चमक से पृथ्वी की प्रसन्नता भी व्यक्त हो रही है। और मंद सुगंधित वायु बह रही है। उसमें कैसी वायु बह रही है? मंद और सुगंधित। मतलब यहाँ लास्ट लाइन में कविता में करा मानो झूम रहे हैं तरु भी मंद पवन के झोंकों से। इसका मतलब यही है कि मंद सुगंधित बहुत ही धीमी धीमी एक हल्की गंध वाली वायु बह रही है, जिसके कारण वृक्ष बहुत धीरे धीरे हिल रहे हैं। वृक्ष के पत्ते क्या हो रहे हैं? पेड़ के पत्ते धीरे धीरे हिल रहे हैं। तब ऐसा मालूम पड़ता है कि मानो एक सुंदर वातावरण को पाकर ये पेड़ भी मस्ती में झूम रहे हैं। मतलब इसका तात्पर्य यह है कि सारी प्रकृति प्रसन्न दिखाई दे रही है। इस कविता का मुख्य तात्पर्य यही है कि बताना चाह रहा है ये कविता की लाइन की कि सारी की सारी प्रकृति, जितने भी पेड़ पौधे जल थल जितने भी कुछ है, सबके सब कैसे दिख रहे हैं? बहुत ही प्रसन्न दिखाई दे रहे हैं।
अगली कविता की लाइन है, panchvati ki chhaya mein है सुंदर पर्ण कुटीर बना, जिसके सम्मुख स्वच्छ शिला पर धीर वीर निर्भीक बना। जाग रहा यह कौन धनुर्धर, जबकि भुवन भर सोता है, भोगी कुसुमायुध सोगी सा बना दृष्टिगत होता है। तो ये कविता की दूसरी लाइन है जो Maithili Sharan Gupt द्वारा लिखी गई है। कौन सी कविता में? panchvati mein laxman। तो चलिए कविता का अर्थ भावार्थ बताते हैं कि panchvati ki chhaya mein सुंदर पर्ण कुटीर बना। panchvati के जंगल में, ठीक है, यहाँ पर्ण मतलब घास फूस, मतलब panchvati के जंगल में इस भाग में पेड़ों की छाया में एक सुंदर पर्णशाला मतलब कुटिया है और इसके सामने एक साफ सुथरे पत्थर के टुकड़े पर एक वीर निर्भीकता से बैठा हुआ है। और जब सारी दुनिया सो रही है तब ऐसे समय में यह धनुषधारी वीर क्यों जगा हुआ है? यह वीर तो कामदेव के समान सुंदर है, परंतु एक योगी के समान तपस्वी भी लग रहा है। तो इसका, इस कविता का अर्थ यही हुआ। नेक्स्ट कविता की जो लाइन है, किस व्रत में है व्रती वीर यह, निंदा का यो त्याग किए, राजभोग के योग्य विपिन में बैठा आज विराग लिए। बना हुआ है प्रहरी जिसका, उस कुटीर में क्या धन है, जिसकी रक्षा में रत इतना इसका तन है मन है जीवन है। तो इस कविता का जो अर्थ है यहाँ पे बोल रहा है किस व्रत, किस व्रत में है व्रती वीर यह, निद्रा का यो त्याग किए, मतलब यह जो वीर है यह नींद को त्याग करके किस तपस्या में लगा हुआ है। व्रत मतलब किस तपस्या में लगा हुआ है। राज्य भोग के योग्य विपन में बैठा आज विराग लिए। यह तो राजकुमार सा दिखता है और राज सुख को छोड़कर इस विपिन मतलब जंगल, राज्य राज सुख को छोड़कर यह जंगल में ऐसे बैठा हुआ है मानो ऐसे इसने वैराग्य ही धारण कर लिया है। विराग मतलब वैराग्य धारण कर लिया है। बना हुआ है प्रहरी जिसका, उस कुटीर में क्या धन है। और यह वीर जिस पर्णशाला मतलब जिस कुटिया की रक्षा में लगा हुआ है, उस कुटिया में कौन सा अमूल्य धन रखा हुआ है, जिसकी रक्षा में यह नौजवान, जिसकी रक्षा में इस, जिसकी रक्षा में रत इसका तन है मन है जीवन है, मतलब यह नौजवान अपना तन मन और जीवन को अर्पित किए हुए है। चलिए एक बार फिर से हम इस अर्थ को पूरा पढ़ देते हैं कि यह वीर नींद को त्याग कर किस तपस्या में लगा हुआ है और यह तो राजकुमार सा दिखता है और राज सुख को छोड़कर इस जंगल में ऐसे बैठा हुआ है मानो इसने वैराग्य ही धारण कर लिया है। और यह जो वीर है जिस पर्णशाला की रक्षा में लगा हुआ है, उस पर्णशाला में कौन सा अमूल्य धन रखा हुआ है जिसकी रक्षा में यह नौजवान तन मन और जीवन को अर्पित किए हुए है।
ये हो गया तीसरा कविता का पैराग्राफ। नेक्स्ट जो लाइन है कविता का, मृत्युलोक मृत्युलोक मालिन्य मेटने स्वामी संग जो आई है, तीन लोक की लक्ष्मी ने यह कुटी आज अपनाई है। वीर वंश की लाज यही है, फिर क्यों वीर न हो प्रहरी, विजन देश है निशा शेष है, निशाचरी माया ठहरी। अब यहाँ पे मृत्यलोक, मृत्यलोक मतलब मृत्यु लोक। तो मृत्यलोक मालिन्य मेटने स्वामी संग जो आई है, इसका अर्थ है पृथ्वी के पाप को मिटाने के लिए जन्म लेने वाली sita अपने पति ram के साथ यहाँ पर आई है। तीन लोक की लक्ष्मी ने यह कुटी आज अपनाई है और तीनों लोक की स्वामिनी ये जो sita है, इसने आज इस कुटिया को अपना ही घर बनाया है। वीर वंश की लाज यही है, फिर क्यों वीर न हो प्रहरी। sita राजवंश की बहू है जिसके साथ राजा का सम्मान जुड़ा हुआ है। यह वीर इस कुटिया की रक्षा के लिए पहरा दे रहा है क्योंकि यहाँ जंगल ही जंगल है। विजन देश है निशा शेष है, निशाचरी माया ठहरी। और चारों तरफ सन्नाटा है, रात का अंतिम प्रहर है और इस समय राक्षसी जो मायावी होती हैं कहीं से भी आ सकती हैं तथा sita को हानि पहुंचा सकती हैं। तो इस लाइन की कविता का अर्थ है कि पृथ्वी के, एक बार फिर से हम पूरा हिंदी में इसको पढ़ देते हैं कि पृथ्वी के पाप को मिटाने के लिए जन्म लेने वाली sita अपने पति ram के साथ यहाँ आई हुई है और तीनों लोकों की स्वामिनी sita ने आज इस कुटिया को अपना घर बनाया है। sita राजवंश की बहू है जिसके साथ राजा का सम्मान जुड़ा हुआ है और यह वीर इस कुटिया की रक्षा के लिए पहरा दे रहा है क्योंकि यहाँ जंगल ही जंगल है और चारों तरफ सन्नाटा है, रात का अंतिम प्रहर है और इस समय राक्षसी जो मायावी होती है कहीं से भी आ सकती है तथा sita को हानि पहुंचा सकती है। और ये जो वीर कौन है? ये वीर हमारा lakshman है। कविता की अगली लाइन, कोई पास न रहने पर भी जन मन मौन नहीं रहता, आप आपकी सुनता है वह, आप आपसे है कहता। बीच बीच में इधर उधर दृष्टि डालकर मौदमयी मन ही मन बातें करता है, धीर धनुर्धर नहीं नहीं। तो इसका अर्थ होगा कोई पास न रहने पर भी जनमन मौन नहीं रहता। मतलब यदि कोई व्यक्ति पास में न हो तब भी मनुष्य का मन चुपचाप नहीं रहता। आप आपकी सुनता है वह आप आपसे है कहता, वह अपने ही आप से बातचीत करता रहता है। और बीच बीच में इधर उधर निज दृष्टि डालकर मोदमयी, बीच बीच में वह अपनी आंखों से इधर उधर देख लेता है और मन ही मन बातें करता है, धीर धनुर्धर नहीं नहीं। और फिर वह धनुषधारी अपने आप से ही मन में ही बातचीत करने में मशगूल हो जाता है।
इसका अर्थ हम एक लाइन से फिर से बता देते हैं। यदि कोई व्यक्ति पास में न हो तब भी मनुष्य का मन चुपचाप नहीं रहता, वह अपने आप से बातचीत करता रहता है और बीच-बीच में वह अपनी आंखों से इधर-उधर देख लेता है और फिर वह धनुषधारी अपने आप से बातचीत करने में मशगूल हो जाता है। तो ये थी panchvati mein Laxman Maithili Sharan Gupt द्वारा लिखी हुई कविता, जिसमें हमने आप लोगों को पांच पंक्ति के भावार्थ अर्थ के बारे में बता दिए हैं। इसका अगला भाग, अगला वीडियो आप लोगों को नेक्स्ट लास्ट में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इसका लिंक, जिसमें हम Maithili Sharan Gupt द्वारा लिखा अगला जो पांच पंक्ति है उसके भावार्थ के बारे में बताए हैं। तो ये था पंचवटी की लक्ष्मण की कविता का अर्थ जो हम आप लोगों को बताए हैं। तो यदि आप लोगों को यह कविता और उसका अर्थ समझ में आया, अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्स में भी हमें ज़रूर बताइएगा तथा हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करिए और हमारा ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।